नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस प्रैक्टिस सेट में हम देखने वाले हैं आप सभी के लिए आज लेकर हाजिर हूँ रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट नंबर 73। तो फ्रेंड्स, इसमें होंगे 15 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। जो 15 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वह कुछ इस तरीके से होने वाले हैं। जैसे क्वेश्चन दिया गया है, अब बताना है फ्रेंड्स इसमें यह मिसिंग नंबर का प्रश्न है, मिसिंग नंबर का प्रश्न होने वाला है। जो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया गया है, इसके स्थान पर बताना है कौन सा विकल्प इसमें से निकल के आएगा। एक और प्रश्न है फ्रेंड्स, यह प्रश्न फ्रेंड्स सिलेंडर से संबंधित है। जैसे इसमें छह तल दिए गए हैं, बताया गया है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क है इसके स्थान पर इन विकल्पों में से कौन सा निकल के आने वाला है। इसी प्रकार से एक प्रश्न और है, यह प्रश्न दिया गया फ्रेंड्स, यह भी है मिसिंग नंबर का। जो इसमें दिया गया है क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या निकल के आने वाला है इन सभी विकल्पों में से। तो मित्रों, इस वीडियो में आप सब बने रहिएगा। चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट पर। अगर आप इनमें से भी किसी की तैयारी कर रहे हैं, जैसे railway, bank, SSC, SSC CGL, SSC GD, MTS, SSC CHSL, ITBP, SSB, BDO, CPO, Agniveer, ALP technician, UP triple S C PET, CRPF, army, navy, CTET, UP BEd, bank PO, group D, air force, CDS, NTPC, RPF, UP police, दरोगा, आईबी, एसएससी स्टेनोग्राफर या किसी भी स्टेट के किसी भी एग्जाम की आप सब तैयारी कर रहे हैं तो यह प्रैक्टिस सेट आप सभी के लिए ही है। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट आज का जो पहला प्रश्न होने वाला है वह देखते हैं। जो पहला प्रश्न है वह दिया गया है, दी गई श्रृंख संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो यह फ्रेंड्स दिया गया है क्वेश्चन मार्क, इसके स्थान पर बताना है कि इन विकल्पों में से कौन सा संख्या इसमें निकल के आएगी। तो इसमें लॉजिक चलिए देखते हैं। जैसे अगर हम 2 से 10 की तरफ जाते हैं तो यह कितना ज़्यादा है, हम कहेंगे यह 10 ज़्यादा है। 2 से 12 कितना ज़्यादा है, 10 ज़्यादा है। अगर हम 12 से 36 में जाते हैं तो हम कहेंगे यह 12 ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है फ्रेंड्स, अगर 12 से 36 में जाते हैं तो यह 24 ज़्यादा है। इसी प्रकार से आगे देखते हैं, 36 से अगर 80 में जाते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स 44 ज़्यादा, कितना ज़्यादा निकल कर आया, 44 ज़्यादा है।
इसी प्रकार से अगर 80 से हम डेढ़ सौ में जाते हैं तो यह फ्रेंड्स हम कहेंगे पाँच और दो सात, कुल मिलाकर सत्तर ज़्यादा है। आगे क्या निकल के आने वाला है, आगे चेक करेंगे हम। अगर इसमें से एक बार और अंतर का देखते हैं हम, जैसे दस से हम चौबीस में जाते हैं तो यह ज़्यादा है चौदह, कितना ज़्यादा है? चौदह ज़्यादा है। अगर हम चौदह चौबीस में अगर चौवालीस में जाते हैं तो यह बीस ज़्यादा है। अगर चौवालीस से हम सत्तर में आते हैं तो यह छब्बीस ज़्यादा है। छब्बीस के बाद आगे क्या निकल के आने वाला है, आगे क्या निकल के आने वाला है। अगर देखते हैं यहाँ से चौदह से जो बीस ज़्यादा है यह प्लस का छः है। आगे अगर बीस से हम छब्बीस में जाते हैं तो यह भी प्लस का छः है, तो आगे भी फ्रेंड्स प्लस का छः हम कर देंगे। तो छब्बीस में जैसे प्लस का छः जोड़ेंगे तो यह बत्तीस निकल के आ जाएगा। क्या आएगा? बत्तीस निकल के आ जाएगा। तो सत्तर में हम बत्तीस जोड़ेंगे तो सत्तर में बत्तीस जोड़ेंगे तो यह एक सौ दो निकल के आएगा। अब हम डेढ़ सौ में एक सौ दो को जोड़ देंगे तो यह उत्तर निकल के आ जाएगा। तो दो हो जाएगा, पाँच हो जाएगा और एक एक दो हो जाएगा। दो सौ बावन मित्रों इसका आंसर निकल के आ जाएगा। दो सौ बावन यह विकल्प सी में दिया गया है, जो कि विकल्प सी सही हो जाएगा। हमने इसमें क्या लॉजिक लगाया है, जो इसमें लॉजिक लगा था वह हमने घटाया था एक दूसरे को, आपस में घटा के जो अंतर देखा था फिर उसको अंतर को फिर एक बार घटाया था, फिर घटाने पर फिर उसको फिर से एक बार, मतलब इसको तीन बार घटाया गया है। तीन बार अंतर को फिर अंतर से फिर अंतर से ऐसे तीन बार घटाया गया है। आशा करते हैं यह फ्रेंड्स आप सभी को यह प्रश्न समझ में आया होगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। एडमिरल भारतीय जनरल भारतीय जल सेना और यहाँ पर बताया गया है क्वेश्चन मार्क, इसके स्थान पर भारतीय वायुसेना, भारतीय वायुसेना। तो क्या निकल के आएगा यहाँ से? अगर हम देखते हैं फ्लाइट लेफ्टिनेंट, फ्लाइट लेफ्टिनेंट तो यह क्या आएगा? देखते हैं क्या भारतीय वायुसेना जो है यह फ्लाइट, जैसे एडमिरल भारतीय जल सेना से है तो एडमिरल जो चीफ मार्शल होते हैं हम कहेंगे यह किससे संबंधित है, तो यह एयर चीफ मार्शल से। एयर चीफ मार्शल जो होते हैं वह भारतीय वायुसेना के होते हैं। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। तो चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट पर। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है, पाँच मित्र A B C D E एक बेंच पर बैठे हैं। यह होने वाला है सेटिंग अरेंजमेंट का प्रश्न। जैसे पाँच मित्र दिए गए हैं A B C D E और ए बी के पास बैठा है, ए जो है वह बी के पास बैठा है, तो बेंच एक स्ट्रेट लाइन में होती है फ्रेंड्स। तो यहाँ से हम पाँच को बैठा देंगे, एक दो तीन चार और एक पाँच।
ए बी के पास बैठा है, मतलब ए जो है वह बी के पास में आएगा, मगर ए नहीं पता है कि दाएँ आएगा कि बाएँ आएगा, हम इसको छोड़ देंगे यहीं से। और आगे सी जो है वह डी के पास बैठा है, यहाँ से भी नहीं पता है। अब डी ई के साथ नहीं बैठा है, ई बेंच के बाएँ सिरे पर बैठा है। ई जो है वह बेंच के बाएँ सिरे पर बैठा है, तो बायां सिरा इधर होता है तो इधर हम ई को बैठा देंगे, ई इधर बैठ जाएगा। आगे अब यहाँ से हम शुरू करते हैं। अब डी जो है वह ई के साथ नहीं बैठा है, डी यहाँ पर, डी यहाँ पर नहीं आएगा, डी की पोजीशन जो होगी वह यहाँ नहीं होगी। अब यहाँ पर हम कुछ भी बैठा सकते हैं मगर डी को नहीं बैठाएंगे। अब आगे सी जो है दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, सी दाहिने से दूसरे स्थान पर बैठा है, सी को हम यहाँ बैठा देंगे। और डी इसके पास में बैठा है तो डी को हम यहाँ बैठा देंगे क्योंकि ए और बी दोनों पास में बैठे हैं। अगर हम डी को यहाँ बैठा देते हैं तो ए और बी नहीं आ पाएंगे, तो यहाँ पर हम डी को बैठा देंगे। अब ए और बी को बैठा देते हैं यहाँ पर। अब यहाँ से दिया गया ए जो है वह बी की दाहिनी तरफ, वह ई के भी दाहिनी तरफ है। कौन है? वह ए है। ए जो है वह, वह ए, ए बी की दाहिनी तरफ, वह सी के भी दाहिनी तरफ है। अगर ई के हम दाहिनी तरफ निकालते हैं तो दाहिनी तरफ इधर ही आएगा, तो इसके दाहिनी तरफ कौन है? ए है। ए बैठा है और बी के भी दाहिनी तरफ, तो मतलब कि बी यहाँ पर आ जाएगा, तो इसलिए ए यहाँ पर निकल के आएगा। तो बताना है ए व सी के साथ में बैठा है, तो ए व सी के, ए व सी साथ में बैठे हैं, सही है। अब ए कहाँ बैठा है, ए की पोजीशन कहाँ है? अब बी और डी के बीच में बी गलत है, डी और सी के बीच में, डी और सी के बीच में ए भी गलत है, ई और डी के बीच में, ई और डी के बीच में ए भी गलत है, बी और सी के बीच में, बी और सी के बीच में ए बैठा है। ये ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि अगला प्रश्न दिया गया है। किसी परीक्षा में पास होने वाले अभ्यर्थियों में अजय का स्थान ऊपर से सत्रहवां है, ऊपर से सत्रहवां है तथा नीचे से उनतीसवां था। छह लड़कों परीक्षा, छह लड़के परीक्षा में सम्मिलित नहीं हुए तथा पांच इसमें फेल हो गए तथा कक्षा में लड़कों की कुल संख्या बताइए।
कक्षा में कुल लड़कों की संख्या बताइए। अगर यहाँ से हम टोटल निकालते हैं तो टोटल बराबर होता है left plus right minus one. तो यहाँ से टोटल हम निकाल लेंगे। टोटल बराबर होता है लेफ्ट मतलब कि सत्रह प्लस उनतीस माइनस का वन। अगर हम इसमें से घटाते हैं तो नौ और सात सोलह आएगा, दो और एक तीन और एक चार, छियालीस माइनस एक बराबर पैंतालीस निकल के आ जाएगा। तो टोटल इसमें पैंतालीस है, मगर उसमें से भी जो छः लड़के हैं वह परीक्षा में सम्मिलित नहीं हुए हैं तथा इनमें से पाँच फेल हो गए हैं। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे तो कक्षा में कुल लड़कों की कुल संख्या कितनी है, तो इसमें भी हम जोड़ देंगे, कितने कितना जोड़ेंगे, छः और जोड़ेंगे प्लस का पाँच और जोड़ेंगे, तो छः पाँच ग्यारह, तो यहाँ से निकल के आने वाला है फिफ्टी सिक्स। फिफ्टी सिक्स इसमें जो टोटल छात्र हैं वह हो जाएंगे। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स देखते हैं, तो अगला प्रश्न क्या है, यह बताना है कि जो इसके स्थान पर मिसिंग नंबर है मतलब क्वेश्चन मार्क है, इसके स्थान पर क्या निकल के आने वाला है। जैसे दिया गया है, अगर यहाँ से हम इसको किस प्रकार से हम सॉल्व करेंगे। अगर यहाँ से देखते हैं हम आठ गुणे छः करते हैं, आठ गुणे छः माइनस का पाँच गुणे दो, आठ गुणे छः करते हैं तो अड़तालीस आता है, माइनस का पाँच गुणे दो करते हैं तो दस आता है। अगर हम अड़तालीस में दस को घटाते हैं तो छत अड़तीस निकल के आ जाएगा, जो कि यहाँ पर दिया गया है। इसी प्रकार से हम इसको देख लेते हैं, दस बचे पचास और माइनस का आठ चौक बत्तीस, अगर पचास में से बत्तीस घटाते हैं तो अट्ठारह निकल के आ जाएगा, जो कि अट्ठारह यहाँ पर भी दिया गया है। इसी प्रकार से हम आगे देखते हैं, जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर भी देखते हैं, बारह चौक अड़तालीस माइनस का तेरह तिया उनतालीस, तेरह तिया तेरह और तिया तेरह तिया उनतालीस निकल के आ जाएगा। तो बारह चौक अड़तालीस, तेरह तिया उनतालीस, तो जब अड़तालीस में से हम उनतालीस को घटाएंगे तो यहाँ पर आने वाला है नौ, नौ आने वाला है। तो नौ इसमें विकल्प नंबर ए में दिया गया है, तो विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा। तो इस फ्रेंड फ्रेंड लॉजिक क्या लगा है मित्र, लॉजिक यह लगा है, इन दोनों को आपस में हम गुणा कर देंगे और इन दोनों को भी आपस में हम गुणा कर देंगे, तो जो इनका गुणनफल आएगा और इनका गुणनफल आएगा, दोनों का हम अंतर निकाल के वही बीच में दिया गया है, उसी लॉजिक को हम इसमें लगा देंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, दो गणितीय कारकों का स्थान आपस में बदलने बदलें और नीचे दिए गए गलत समीकरण को संतुलित करें। तो गलत समीकरण को हमको बताना है कि कौन सा इसका सही जवाब निकल के आएगा। अगर देखते हैं यहाँ से हम फर्स्ट वाले को, तो प्लस और क्रॉस को आपस में हम बदलते हैं, तो प्लस जहाँ दिया गया वहाँ क्रॉस लगा देंगे और जहाँ क्रॉस दिया गया वहाँ प्लस लगा देंगे। तो सबसे पहले क्या होता है, भाग होता है। तो दो बटे हम करेंगे दस और गुणे में एक सौ चार। तो देखेंगे यहाँ से अगर हम इसको काटते हैं तो यह पाँच बार जाता है, जो कि यह पाँच से संख्या नहीं जाने वाली है। तो आगे जो आएगा आंसर वह दशमलव में आएगा, मगर हमको जीरो लाना है तो यह नहीं आ पाएगा कभी भी किसी भी तरीके से, तो यह गलत हो जाता है। ऑप्शन ए गलत हो जाता है। अब बी को चेक करते हैं हम, जैसे भाग दिया गया है और माइनस दिया गया है, जहाँ भाग है वहाँ हम माइनस लगा देंगे घटाव, और जहाँ घटाव है वहाँ भाग लगा देंगे। अगर हम इन दोनों को बदलते हैं तो सोलह बटे चौबीस और गुणे दो, अगर हम इसको काटा पीटी मचाते हैं तो यह जाएगा बारह बार, यह जाएगा चार चौक सोलह और चार तिहाई बारह और चार चौक सोलह माइनस का दस। हम देखेंगे चार बटे तीन आएगा तो इसका मान भी दशमलव में निकल के आएगा, जो कि यह भी गलत हो जाएगा। तो हम कहेंगे ए भी गलत, बी भी गलत। अब सी को चेक करते हैं हम, तो जहाँ माइनस जहाँ घटाव है वहाँ प्लस लिख देंगे, मतलब जोड़ लिख देंगे, और जहाँ जोड़ है वहाँ घटाव लिख देंगे। हम इसको सॉल्व करते हैं तो सोलह प्लस का चौबीस गुणे दो और बटे का दस, फिर से वही यहाँ पर कंडीशन आ गई है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो दशमलव में निकल के आएगा, दशमलव में निकल के आएगा। तो फ्रेंड्स इसका मान भी गलत आएगा। तो हम चेक करते हैं ए भी गलत, बी भी गलत, सी भी गलत, अब डी बचता है, सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है। तो जिसको चेक करते हैं सोलह माइनस चौबीस और जहाँ डिवाइड है वहाँ हम क्रॉस लगा देंगे, तो इसके स्थान पर कर डिवाइड लगा देंगे दो और क्रॉस टेन और प्लस का एक सौ चार। जब इसको सॉल्व करते हैं तो हम कहेंगे बारह बार जाएगा, बारह गुणे दस, बारह दामा एक सौ बीस, बारह दामा एक सौ बीस निकल के आ जाएगा माइनस में, और सोलह और चौदह को मतलब कि सोलह प्लस एक सौ चार को जोड़ते हैं तो यह प्लस में एक सौ बीस आएगा, तो प्लस में एक सौ बीस माइनस में एक सौ बीस, तो कुल मिलाकर जीरो निकल के आ जाएगा। तो जीरो इसका सही जवाब हो जाएगा। तो कौन से ऑप्शन से यह सही जवाब में निकल के आ रहा है? ऑप्शन डी से। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, अगला प्रश्न है, एक घड़ी मध्याह्न को शुरू होती है। एक घड़ी जो है वह मध्याह्न को शुरू होती है। पाँच बजकर दस मिनट पर घंटे की सुई कितने पर घूमती है? पाँच बजकर दस मिनट पर घंटे की सुई कितने पर घूम, मतलब कितने घंटे की सुई कितने पर घूमती है। अगर देखते हैं घंटे की सुई जो होती है वह एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाती है। एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाती है। तो यहाँ से पाँच घंटे हो रहे हैं तो हम कहेंगे पाँच गुणे तीस बराबर का डेढ़ सौ हो जाएगा। पाँच तिहाई पंद्रह, डेढ़ सौ डिग्री तो यह हो जाएगा, प्लस दस मिनट हो रहे हैं। तो अगर यहाँ से मिनट की बात करते हैं तो एक मिनट में एक बटा दो डिग्री का कोण बनाएगी। कैसे? अगर यहाँ से हम एक घंटे बराबर साठ मिनट होते हैं तो साठ से भागा देंगे तो यार एक बटे दो बार जाएगा। तो इसी प्रकार से दस मिनट में कितना बन जाएगा, दस गुणे एक बटा दो, तो कुल मिलाकर पाँच डिग्री का कोण बन जाएगा। दस मिनट में पाँच डिग्री और जोड़ देंगे इसमें हम, तो कुल मिलाकर एक सौ पचपन डिग्री का कोण बनेगा। तो पाँच बजकर दस मिनट पर घंटे की सुई कितने पर घूमेगी, हम कहेंगे एक सौ पचपन डिग्री पर घूमेगी। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हम देखते हैं अगले प्रश्न से, यहाँ से शुरू करते हैं हम, जो कि अगला है। एक सिलेंडर को छह रंगों में रंगा गया है, हरा, नीला, पीला, बैंगनी, लाल, नारंगी और नारंगी। इसके तीन पद नीचे दिए गए हैं। खाली जगह में क्या रंग है? खाली जगह पर जो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क का स्थान है, इसके स्थान पर कौन सा रंग आने वाला है? अगर हम इसको इस तरीके से कुछ इस तरीके से हम इसको खोलते हैं तो यहाँ पर देखेंगे ऊपर को इधर प्रकार इस प्रकार से और नीचे इस प्रकार से खुलेगा। तो यहाँ से बनाएंगे एक दो तीन चार और एक पाँच, एक दो तीन चार और एक पाँच। कुल मिलाकर यहाँ से अगर हम भरेंगे, अगर ऊपर हमारा पीला आ रहा है, पीला आ रहा है तो यहाँ से देखेंगे हम कि जो हरा है, हरा इसके किधर आएगा। अगर हम ऊपर पीला भर देते हैं तो हरा इधर आएगा, हरा जो है निकल के इधर आएगा और नीला इसके इधर निकल के, मतलब हरा इधर आ गया है और नीला इधर आएगा, इधर को आएगा। अब नीचे क्या है, नीचे नारंगी है, नीचे नारंगी है, नारंगी क्योंकि यहाँ पर दिया गया है नारंगी। आगे नीला हो गया, हरा के बाद नीला, हरा के बाद फिर उसके बाद बैगनी आने वाला है। बैगनी जो है, यह बैगनी जो है हरा के, हम कहेंगे हरा के किधर आएगा, हरा के अगर हम नीचे करते हैं तो बैगनी इधर आने वाला है, बैगनी आएगा। अब एक रंग और बचता है, वह कौन सा है, वह लाल है।
लाल यहाँ पर आ जाएगा। अब बताना है कि खाली जगह पर कौन सा आएगा, मतलब कि अगर नारंगी को हम ऊपर कर देते हैं तो नारंगी जैसे हम ऊपर करेंगे तो लाल है, लाल के बाएं साइड पर कौन सा आने वाला है, लाल के बाएं साइड पर कौन सा आने वाला है। अगर हम इसको ऊपर कर देते हैं तो, तो ऊपर करने पर तो यहाँ से अगर ऊपर कर देते हैं तो जो राइट में है वह बाएं चला जाएगा, मतलब जो राइट में है वह बाएं लेफ्ट में चला जाएगा। तो राइट में क्या है, जैसे यहाँ पर नीला के राइट में लाल है तो लाल के हम कहेंगे राइट में अगर इसको हम उल्टेंगे तो कहेंगे लाल के जो है राइट में क्या आएगा, नीला आएगा। मगर लाल के हमको लेफ्ट में देखना है तो लाल के लेफ्ट में क्या आएगा, तो लाल के लेफ्ट में बैगनी आ जाएगा, बैगनी आ जाएगा, क्योंकि जो राइट में है वह उल्टा करेंगे तो लेफ्ट में आएगा। तो हम कहेंगे लाल के लेफ्ट देखना है यहाँ से, क्योंकि लेफ्ट ये तो है, तो लाल के लेफ्ट में कौन आएगा, बैगनी आएगा। बैगनी ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यक्ष के कितने बेटे हैं, यक्ष के कितने बेटे हैं। क्यू और यू टी के भाई हैं। क्यू जो है, क्यू और यू टी के भाई हैं। कौन कौन, क्यू जो है वह यू और टी का भाई होने वाला है। क्यू यू, क्यू और यू जो है वह टी के भाई हैं। क्यू और यू या टी के भाई हैं, या हम कहेंगे इसके भाई हैं, तो भाई यहाँ से। और आर जो है वह पी और यू की बहन है। आर जो है वह, आर जो है वह पी और यू की बहन होने वाली है। आर, आर यहाँ पर है, आर यहाँ पर है, और इसके हम कहेंगे पी और यू, पी और यू की बहन है। आर बहन है, किसकी बहन है, पी और यू की। अब पी के भी नहीं पता है और यू का भी नहीं पता है। आर और टी, आर और टी यक्ष की बेटियां हैं। आर और टी हम कहेंगे आर और टी, टी भी बेटी हो गई और आर भी बेटी हो गई। किसकी बेटी है, यह यक्ष की बेटी है। आगे फ्रेंड्स क्या दिया गया है, अब बताना है केवल एक और सेकंड सही है, केवल एक और सेकंड सही होने वाला है। अगर यहाँ से देखेंगे हम एक और सेकंड, मतलब कि फर्स्ट और सेकंड, केवल सेकंड और थर्ड, केवल सेकंड और थर्ड, सेकंड और थर्ड, सेकेंड और थर्ड सही होने वाला है। आगे देखेंगे सभी फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, सभी फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड सही है क्या? तो हम कहेंगे फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड मिलाकर मिलकर पर्याप्त नहीं है। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड मिलाकर हम कहेंगे यह आंकड़े पर्याप्त नहीं है, क्योंकि पी का हमको यहाँ पर पता नहीं चल रहा है पी लड़की है कि लड़का है, तो पी का हमको यहाँ से पता नहीं चल रहा है पोजीशन क्या है, तो हम कहेंगे डी वाला बिल्कुल सही जवाब निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगले प्रश्न पर, जैसे दिया गया है इसमें भी बताना है कि फाइंड the missing number, जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है इसके स्थान पर क्या निकल के आने वाला है। जैसे चार, आठ, अट्ठाईस, अस्सी, दो सौ चौवालीस और क्वेश्चन मार्क। अगर हम चार बनाते हैं तो चार कैसे बनेगा? चार बनेगा हम कहेंगे तीन का वर्ग, तीन का अगर एक से पूरा कर देंगे और प्लस का एक कर देंगे, तीन का एक अन्नम तीन और एक चार, और आठ बनाएंगे तीन का स्क्वायर प्लस का माइनस का वन, अट्ठाईस तीन का क्यूब माइनस का वन, तीन का क्यूब सॉरी प्लस का वन, आगे तीन की घात फोर माइनस का वन, दो सौ चौवालीस, यह बन जाएगा तीन की घात पाँच माइनस प्लस का वन, तीन की घात प्लस का वन। तो आगे जो आएगा वह आएगा तीन की घात छः माइनस का वन, तीन की घात छः माइनस का वन, तो तीन की घात छः माइनस का वन कितना होता है? हम कहेंगे तीन की घात, अगर तीन की घात पाँच बराबर होता है दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस को तीन से गुणा करेंगे तो तीन तरीका नौ और तीन तरीका नौ, चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह, तीन दूनी छः और एक सात, सात सौ उनतीस माइनस का वन, तो सात सौ अट्ठाईस इसका सही जवाब निकल के आने वाला है। सात सौ अट्ठाईस किस विकल्प में है? विकल्प नंबर डी में है। तो मित्र यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो है पहले को हम तीन की घात एक प्लस वन कर दिए हैं, दूसरे को तीन स्क्वायर माइनस वन कर दिए गए हैं, और तीसरा यहाँ पर पद हो जाएगा तीन की घात क्यूब प्लस का वन, और चौ-, चौथा आएगा तीन की घात फोर माइनस का वन। मतलब कि जो जितने पद है वहाँ पर उसकी घात को वैसे गुणा किया, पहले एक बार प्लस में जोड़ा गया, एक बार माइनस में घटाया गया है। तो आगे जो आएगा वह तीन की घात छः माइनस का वन हो जाएगा। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, कथन और निष्कर्ष का यह प्रश्न होने वाला है फ्रेंड्स। जैसे दिया गया है, सुंदरता देखने वालों की वागले की आंखों में होती है। सुंदरता जो होती है वह देखने वालों के आंखों में होती है। तो निष्कर्ष फर्स्ट दिया गया, कुछ लोगों का को कुछ लोग सुंदर दिखते हैं, कुछ लोगों को कुछ लोग सुंदर दिखते हैं, तो यह भी निष्कर्ष सही है। सेकंड, कुछ लोग को कुछ लोग सुंदर नहीं दिखते हैं। जब सुंदरता देखने वालों की आंखों में निर्भर करती है, आंखों में होती है, तो वहाँ से जो निष्कर्ष है दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, यह भी सही हो जाएगा। कुछ लोग को कुछ लोग सुंदर नहीं दिखते हैं और कुछ लोग को कुछ लोग सुंदर दिखते हैं, तो दोनों ही निष्कर्ष सही हो जाएंगे। तो हम कहेंगे फर्स्ट और सेकंड दोनों अनुसरण करते हैं, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन और यह दिया गया कथन और निष्कर्ष का यह भी है, कथन और अवधारणा का है। जैसे छात्र एक से छात्र एक ने छात्र दो से कहा, मुझे पढ़ने के लिए आपके नोट्स चाहिए, मुझे पढ़ने के लिए आपके नोट्स चाहिए। मतलब कि छात्र एक ने ने छात्र दो से कहा, मतलब छात्र जो दो था वह पूरा पढ़ लिया है, वह नोट्स को पूरा पढ़ लिया है, तभी छात्र एक मांग रहा है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, छात्र दो ने नोट्स तैयार कर लिए हैं, छात्र एक ने छात्र दो ने नोट्स तैयार कर लिए, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, तभी तो छात्र एक मांग रहा है। सेकंड क्या है, छात्र एक उसकी समझ को सत्यापित करना चाहता है। यह तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि सात छात्र एक या उसकी वो जानना चाहता है कि यह इसका कितना तैयार है, कितना यह पढ़ा हुआ है, यह इसके लिए बिल्कुल नहीं है, इसके मन में यह अवधारणा नहीं आ रही है। तो हम कहेंगे केवल ऑप्शन जो अवधारणा फर्स्ट है या बिल्कुल अनुसरण करता है, तो केवल अवधारणा फर्स्ट अंतर्निहित है, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथन फर्स्ट दिया गया है, कथन और निष्कर्ष का प्रश्न है। जैसे कथन फर्स्ट दिया गया है, कोई गाय बिल्ली नहीं है, कोई भी गाय, कोई भी जितनी भी गाय हैं यह बिल्ली नहीं होने वाली हैं। नेक्स्ट, सभी बिल्लियों की मोछें हैं, सभी बिल्लियों की मोछें हैं, जितनी भी बिल्ली हैं इन सब की मोछें हैं। मोछे, यहाँ से हम मोछे इसमें लगा देंगे, मोछे हो जाएंगे। आगे निष्कर्ष क्या दिया गया, निष्कर्ष दिया गया कुछ गायें बिल्लियां हैं। क्या कुछ गायें बिल्लियां हैं? हम कहेंगे नहीं, जब ऊपर बता दिया गया कोई गाय बिल्ली नहीं है तो निष्कर्ष में क्यों दिया गया है कि कोई गाय बिल्लियां हैं, तो यह गलत हो जाएगा। और सेकेंड निष्कर्ष क्या है, कुछ गायों की मोछें हैं, कुछ गायों की मोछें हैं, क्या कुछ गायों की मोछें हैं? यह भी बिल्कुल गलत है।
कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथन का अनुसरण करता है? हम कहेंगे ना एक ना अनुसरण करता ना दो, मतलब कोई भी निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता है। ना ऑप्शन सेकंड बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। दिया गया है निम्न चित्र में कितने त्रिभुज हैं, मतलब कि जो यहाँ पर चित्र दिया गया है इसमें कितने त्रिभुज हैं यह हमको बताना है। फ्रेंड्स एक बात और हम देखते हैं, इसमें कहीं पर भी इस प्रकार का दिया रहता है, जैसे इस प्रकार की आकृति आता है इस प्रकार से, तो इसमें कितने त्रिभुज होते हैं? हम कहेंगे इसमें होते हैं एक दो तीन चार, चार गुणे दो, कुल मिलाकर आठ त्रिभुज होते हैं। और एक त्रिभुज और यहाँ से ज्ञात करते हैं हम, ट्रायंगल ज्ञात करने के लिए हम दो जो दो है फिगर का जो चित्र का याद कर लेते हैं। जैसे एक चित्र ये वाला होता है इसमें आठ होते हैं, और एक चित्र ये होता है इसमें कितने होते हैं, एक और दो, तीन त्रिभुज होते हैं। तो ऐसी आकृति कहाँ पर बन रही है? हम कहेंगे ऐसी आकृति यहाँ पर बन रही है एक, और ये वाली आकृति, ये वाली आकृति यहाँ पर एक बन रही है और यहाँ पर भी एक बन रही है। कुल मिलाकर हम यहाँ से देखेंगे कि आठ इसमें हो जाएंगे और तीन और तीन छः यहाँ पर हो जाएंगे, और प्लस का एक यहाँ से इस प्रकार से बनेगा ये वाला, और इधर भी एक बन जाएगा इस प्रकार से, तो दो और जोड़ जाएंगे। आगे फ्रेंड्स देखेंगे हम यहाँ से एक यहाँ से बनेगा कुछ इस तरीके से, एक यहाँ से देखना ध्यान से, एक ई वाला, ई वाला इस तरीके से बनेगा एक, और एक यहाँ से फिर बन जाएगा इस तरीके से, यहाँ पर एक और दो और जुड़ जाएंगे। तो यहाँ से फिर देखेंगे, अब आगे हम चेक करेंगे, अब ये वाली आकृति हम देखेंगे यहाँ से कुछ इस तरीके से यहाँ पर भी बन रही है या यहाँ पर बन रही है, तो इसमें कितने हो जाएंगे, तीन यहाँ पर हो जाएंगे। फिर यह आकृति यहाँ पर बन रही है इस तरीके से, तीन यहाँ पर भी हो जाएंगे और तीन फ्रेंड्स यहाँ पर भी हो जाएंगे। यह आकृति यहाँ पर इस प्रकार से फिर बन रही है, एक यहाँ पर भी, तीन यहाँ पर हो जाएंगे, तो तीन तीन छः तीन त्रिका नौ, नौ इसमें और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएंगे, हम कहेंगे आठ और दो दस, दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह प्लस का नौ, अट्ठारह नौ जोड़ेंगे तो सत्ताईस निकल के आ जाएगा। तो इसमें कितने त्रिभुज बन रहे हैं, इसमें अट्ठाईस सत्ताईस त्रिभुज बन रहे हैं। ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। जैसे ऑप्शन नंबर थ्री सही होता है, नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है निम्नलिखित श्रृंखला का अगला पद क्या होगा। अगला पद बताना है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, इसके स्थान पर क्या निकल के आएगा। जैसे देखते हैं फर्स्ट यहाँ से कैसे बनाया गया, बी से अगर डी में जाते हैं तो बी से अगर हम डी में जाएंगे तो बी होता है दो पर और डी होता है चार पर और एफ होता है सिक्स पर। तो यहाँ से देखेंगे दो चार छः, अब की क्या आएगा, आठ निकल के आएगा। आठ कितने पर होता है, आठ पर यच होता है।
आगे वाई से देखते हैं तो वाई होता है पच्चीस पर और डब्लू तेईस पर और यू इक्कीस पर। तो देखेंगे पच्चीस से हम तेईस में जाए माइनस का दो किया गया है, तेईस से इक्कीस में माइनस का दो, फिर इक्कीस से अब की बार माइनस का दो करेंगे तो उन्नीस निकल के आएगा। उन्नीस पर यस होता है तो यच यस वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। यच यस किसमें है? ऑप्शन नंबर चार में, तो ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया? यह होने वाला है होमवर्क का प्रश्न। होमवर्क के प्रश्न को आप सभी को फ्रेंड्स कमेंट करके बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। धन्यवाद दोस्त, आज के इस वीडियो में बस इतने ही प्रश्न थे। आशा करते हैं आप सभी को यह प्रैक्टिस सेट अच्छी तरह लगा होगा। अगर फ्रेंड्स आपको समझ में आया है तो आप इस प्रैक्टिस सेट को लाइक कर सकते हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही डेली प्रैक्टिस सेट पाने के लिए।